अध्याय 18 वो स्वर्ग के राज्य में बड़ा होगा और जो कोई मेरे नाम से एक ऐसे बालक को ग्रहन करता है वो मुझे ग्रहन करता है पर जो कोई इन छोटों में से जो मुझ पर विश्वास करते हैं एक को ठोकर खिलाए उसके लिए भला होता कि बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाता और वो गहरे समुद्र में डुबोया जाता ठोकरों के कारण संसार पर हाए ठोकरों का लगना तो अवश्य है पर हाए उस मनुष्य पर जिसके द्वारा ठोकर लगती है यदि तेरा हाथ या तेरा पाउं तुझे ठोकर खिलाए तो काटकर फेंक दे तुंडा या लंगडा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो हाथ या दो पाउं रहते हुए तु अनंत आग में डाला जाए और यदि तेरी आँख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल कर फेंक दे काना होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो आँख रहते हुए तु नरक के आग में डाला जाए देखो तुम इन छोटों में से किसी को तुछ न जानना तो क्या निनानवे को छोड़ कर और पहाडों पर जाकर उस भटकी हुई को न धूंडेगा और यदि ऐसा हो कि उसे पाए तो मैं तुम से सच कहता हूँ कि वो उन निनानवे भेडों के लिए जो भटकी नहीं थी इतना आनंद नहीं करेगा जितना की इस भेड के लिए करेगा ऐसा ही तुमारे पिता की जो स्वर्ग में हैं ये इच्छा नहीं की इन छोटों में से एक भी नाश हो यदि तेरा भाई तेरा अपराद करे तो जा और अकेले में बातचीत करके उसे समझा यदि वो तेरी सुने तो या तीन गवाहों के मुह से ठहराई जाए यदि वो उनकी भी न माने तो कलीसिया से कह दे परन्तु यदि वो कलीसिया की भी न माने तो तू उसे अन्य जाती और मैसूल लेने वाले के समान जान मैं तुम से सच कहता हूँ जो कुछ तुम पृत्वी पर बांधोगे वो स्वर्ग में बंदेगा और जो कुछ तुम पृत्वी पर खोलोगे वो स्वर्ग में खुलेगा फिर मैं तुम से कहता हूँ यदि तुम में से दो जन पृत्वी पर किसी बात के लिए जिसे वे मांगे एक मन के हो तो वो मेरे पिता की ओर से जो स्वर्ग में है उनके लिए हो जाएगी क्योंकि जहां दो या तीन मेरे नाम पर इकठे होते हैं वहां मैं उनके बीच में होता हूँ तब पत्रस ने पास आकर उससे कहा हे प्रभु यदि मेरा भाई अपरात करता रहे तो मैं कितनी बार उसे शमा करूँ क्या साथ बार तक हीशु ने उससे कहा मैं तुझसे ये नहीं कहता कि साथ बार वरन साथ बार के सत्तर गुने तक इसलिए स्वर्ग का राज्य उस राजा के समान है जिसने अपने दासों से लेखा लेना चाहा जब वो लेखा लेने लगा तो एक जन उसके सामने लाया गया जो दस हजार तोड़े का रिनी था जब चुकाने को उसके पास कुछ न था तो उसके स्वामी ने कहा ये और इसकी पतनी और लड़के वाले और जो कुछ इसका है सब बेचा जाए और वो कर्ज चुका दिया जाए इस पर उस दास ने गिरकर उसे प्रणाम किया और कहा हे स्वामी धीरजधर मैं सब कुछ भर दूँगा तब उस दास के स्वामी ने तरस खाकर उसे छोड़ दिया और उसका रिण ख्षमा किया परन्तु जब वो दास बाहर निकला तो उसके संगी दासों में से एक उसको मिला जो उसके सौ दिनार धारता था उसने उसे पकड़ कर उसका गला घोंटा और कहा जो कुछ तेरे उपर रिण है भर दे इस पर उसका संगी दास गिरकर उससे विनती करने लगा धीरजधर मैं सब भर दूँगा उसने नमाना परन्तु जाकर उसे बंदी ग्रह में डाल दिया कि जब तक कर्ज भर न दे तब तक वहीं रहे उसके संगी दास ये जो हुआ था देखकर बहुत उदास हुए और जाकर अपने स्वामी को पूरा हाल बता दिया तब उसके स्वामी ने उसको बुला कर उससे कहा ए दुश्दास तूने जो मुझसे विंती की तो मैंने तो तेरा वो पूरा कर्ज क्षमा किया सो जैसा मैंने तुझ पर दया की वैसी ही क्या तुझे भी अपने संगी दास पर दया करना नहीं चाहिए था और उसके स्वामी ने क्रोध में आकर उसे दंड देने वालों के हाथ में सौंप दिया कि जब तक वो सब कर्ज भर न दे तब तक उनके हाथ में रहे इसी प्रकार यदि तुम्मे से हर एक अपने भाई को मन से ख्षमा न करे तो मेरा पिता जो स्वर्ग में है तुमसे भी वैसा ही करेगा